हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कल हमने इरिगेशन के प्रीवियस लेक्चर में canal डिज़ाइन शुरू किया था, ठीक है। तो canal डिज़ाइन का जो बेसिक्स पोर्शन थे उसको हमने ऑलमोस्ट कवर कर लिया था, जैसे कि उसकी डेफिनेशंस क्या हैं, उसके क्लासिफिकेशंस क्या हैं, ठीक है। और एक हमारा टॉपिक था वियर एंड बराज, इन दोनों में मेन डिफरेंसेस क्या हैं, ठीक है, क्या इंपॉर्टेंस था, ठीक है, कैसे दोनों को डिफ्रेंशिएट मैंने किया था, <clears throat> इसको कल मैंने कंप्लीट कर लिया था, ठीक है। तो आज हम शुरू करेंगे नेक्स्ट टॉपिक जो कि हमारा है कंपोनेंट ऑफ डाइवर्जन हेडवर्क्स, ठीक है। ओके, तो इसके फाइव से सिक्स पॉइंट्स हैं, पहले इनको हम एक बार रीड कर लेते हैं। फर्स्ट हमारा है बराज, सेकंड हमारा है river training and third is scouring sluice, fourth one is fish ladder and fifth is divide wall, sixth is canal head regulation, ठीक है, या फिर हेड रेगुलेटर, ओके। तो ये छः पॉइंट्स क्या क्या हैं, इनको एक करके हम देख रहे हैं। बराज, कल मैंने आपको बराज और वियर में बहुत बड़ा डिफरेंस बताया था कि जो हमारा वियर होता है उसके केस में क्रस्ट होता है, जिसके क्रस्ट एक एलिवेटेड पोर्शन होता है, ठीक है, जिसके ऊपर से पानी फ्लो करता है हमारा, ठीक। और बराज क्या होता है कि उसमें गेट्स लगे होते हैं, तो गेट्स के थ्रू वाटर फ्लो करता है। ये दोनों में बिगेस्ट डिफरेंस था कल। तो हमारा बराज यहाँ पे कंप्लीट हो गया, ठीक है। दूसरा क्या है, रिवर ट्रेनिंग। रिवर ट्रेनिंग क्या होता है कि जैसे कि हमें कोई कनाल बनाना है या फिर कनाल हम बना रहे हैं तो जो उसका बैंक है उसको कितना रखना है, कैसे करना है, ठीक है। अगर इन केस कभी फ्यूचर में फ्लड आता है, ठीक है, तो उसको कैसे हम कंट्रोल करेंगे, इन सब चीज़ों के बारे में रिवर ट्रेनिंग में हमको बताया गया डिटेल से, ओके। फिर नेक्स्ट क्या है हमारा थर्ड की स्काउरिंग स्लुइस, ठीक है। तो एक होता है, दो टर्म्स होते हैं हमारे, एक होता है स्काउरिंग और एक होता है सिल्टिंग, ठीक है। तो अभी हम केवल यहाँ पर स्काउरिंग की बात करते हैं, इसके ये होता क्या है इसके बारे में जानकारी लेते हैं और आगे हम डिटेल में स्काउरिंग और सिल्टिंग की डेफिनेशन को <clears throat> पढ़ेंगे, ठीक है। सॉरी, तो जब हमारा जो वाटर है रिवर से कैनाल में एंटर करता है तो उसमें फ्लो के साथ साथ कुछ ना कुछ सिल्ट के पार्टिकल्स एंटर कर जाते हैं, ठीक है, और वो वहाँ पे डिपॉजिट्स होने लगते हैं, ठीक है। तो स्लुइस वॉल जो होता है हमारा, या स्काउरिंग जो स्काउरिंग जो स्लुइस होता है उसको वहाँ पे हम प्रोवाइड कर देते हैं, ओके, जिससे कि वहाँ से कि हम सिल्ट को बाहर निकाल सकते हैं ईजिली, ठीक है। फिर क्या है हमारा फिश लैडर। फिश लैडर मतलब कि सिंपल जो है कि मछलियों के लिए हमारी जो सीढ़ियाँ होती हैं। इसका मतलब क्या हुआ, <clears throat> जब हमारा जो वाटर है अप स्ट्रीम से डाउन स्ट्रीम में जाता है तो उसी बहाव में मछलियाँ नीचे चली जाती हैं डाउन स्ट्रीम में, बट वो डाउन स्ट्रीम में जाने के बाद अगेन अप स्ट्रीम पे वापस नहीं आ पाती हैं और इसी रीजन से वो आ, मतलब कि डाउन स्ट्रीम में वो मर जाती हैं, ठीक है। जिससे क्या होता है जो एक्वेटिक लाइफ होती है हमारी वो डिस्टर्ब हो जाती है, ठीक है।
तो एक्वेटिक लाइफ को मेंटेन करने के लिए हम फ़िश लैडर का यूज़ करते हैं, जिससे ईजिली मछलियों का मूवमेंट अप स्ट्रीम से डाउन स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम से अप स्ट्रीम हो सके, ठीक है। ये हमारा वर्क होता है फ़िश लैडर का, मतलब कि एक्वेटिक जो हमारा वो है एनवायरनमेंट है, ठीक है, उसको मेंटेन करना, उसको प्रोटेक्ट करने का काम होता है फ़िश लैडर का, ठीक। अब फ़िश लैडर कंप्लीट, ओके। अब हम लेते हैं डिवाइड वॉल। डिवाइड वॉल क्या होता है हमारा कि जो हमारा पानी होता है वो वेवी एक्शन का होता है, ऐसे ऐसे फ्लो करता है ना, तो उस पर क्या होता है कि क्रॉस करंट मतलब कि आ जाता है या फिर क्रॉस करंट आते रहते हैं, उसको जो प्रिवेंट करने के लिए हम डिवाइड वॉल का यूज़ करते हैं, ठीक है। और एक तो हमारा ये हो गया। दूसरा क्या है कि जो हमारा कंपोनेंट ऑफ डाइवर्जन होता है मटेरियल, जो मतलब कि जितने भी हेडवर्क्स के जिस मटेरियल से बने होते हैं उन मटेरियल्स को प्रोटेक्ट करने के लिए हम भी इसका यूज़ करते हैं, क्या नाम है, डिवाइड वॉल का, ठीक है। दो चीज़ इसमें है। फिर सिक्स्थ क्या होता है, कैनाल हेड रेगुलेटर। तो सिंपल क्या होता है, रेगुलेटर का मतलब क्या होता है, जैसे कि हम घर में जो यूज़ करते हैं गैस सिलेंडर वगैरह, तो उसमें होता है रेगुलेटर लगा है, बट उसका मीन क्या होता है कि जब हमको यूज़ करना होता है तब उसको हम ऑन कर देते हैं, अदरवाइज उसको हम ऑफ किए रहते हैं, वो हमको करता है प्रोटेक्ट, ठीक है। तो वही ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है कैनाल के हेड पर, ठीक है, कितना पानी हमें चाहिए, कितने क्वान्टिटी वाटर की नीड है, दीज ऑल थिंग्स को ये कंट्रोल करता है, ठीक है। अगर मतलब हमको कम की नीड है तो कम ही कम जाए, अदरवाइज जब कोई कंट्रोल रहेगा ही नहीं तो वाटर एक ही फ्लो से जाएगा ना, ओके। बट डिमांड्स वेरी करती रहती हैं, कांस्टेंट तो डिमांड होती नहीं है। सो कैनाल हेड रेगुलेटर। अब इसके कुछ फंक्शंस हैं कैनाल रेगुलेटर के, ठीक है। इसमें क्या है फंक्शन में कि regulate the water supply into the canal, ठीक है। ये क्या कह रहा है कि ये रेगुलेट करता है जब हमारा वाटर जो है रिवर से कैनाल में एंटर करता है तब, ठीक है। फिर क्या है, और इसके बाद होता है हमारा सेकंड क्या है कि it's control the entry of silt in canal. Silt जो हमारे फ्लो के साथ आता है अंदर कनाल में, उसको प्रिवेंट करता है। दो हो गया, prevent rivers flood from entering the canal, ठीक है। जब prevent river flood from entering the canal, flood को कंट्रोल करता है, ठीक। फिर क्या आता है हमारा एक, इसके बाद हम हमारे दो टॉपिक्स आते हैं, जो कि एक है सिल्ट एक्सक्लूडर और दूसरा है सिल्ट इजेक्टर्स, ठीक है। इसमें बहुत ही माइन्यूट डिफरेंस है, बट इसको आपको ध्यान से देख, देखना पड़ेगा, ठीक है। तो so we concentrate here. First क्या है, सिल्ट एक्सक्लूडर, ठीक है। और इसमें क्या है कि these devices are constructed on the river bed in front of the head regulator, ठीक है। इसमें कुछ नहीं डिफरेंस है, इसमें जस्ट ओनली डिफरेंस है कि इसको प्रोवाइड कहाँ करते हैं। जब हमारा सिल्ट एंटर कर गया तो हम प्रोवाइड कहाँ करेंगे इसको, इसको हम प्रोवाइड करते हैं अप स्ट्रीम में। सिल्ट जो एक्सक्लूडर होता है हमारा, उसको हम प्रोवाइड करते हैं अप स्ट्रीम में, ठीक है।
अब जो हमारा सिल्ट है वो एक्सक्लूड कर दिया, ठीक है, मीन्स आपने उसको वहाँ बना रखा है, ठीक है, इसको हमने हेड पे लगा रखा है, कहने का मतलब ये है, ठीक है। तो इसमें जो भी सिल्टेड वाटर होता है अगर वो पास करता है तो सिल्ट जो है इसमें चला जाता है, ठीक, और जो क्लियर वाटर होता है वो हमारा कैनाल में चला जाता है, ठीक है। इसका वर्क यही होता है कि मान लीजिए मैंने इस डिवाइस को लगा दिया अप स्ट्रीम पर और पानी फ्लो कर रहा है, तो उसमें जितने भी सिल्ट का पार्टिकल्स होंगे वो इसमें रह जाएँगे और जो क्लियर वाटर है वो डायरेक्टली चला जाएगा कैनाल में, ठीक है। तो इसका ये सिस्टम है, इसको लगाते हैं अप स्ट्रीम में। सेकेंड वन क्या है कि सिल्ट एक्सट्रैक्टर क्या होता है या फिर सिल्ट इजेक्टर क्या होता है, ठीक है। इसमें क्या है कि जैसे कि मैंने बताया सिल्ट एक्सट्रैक्ट कर लेना, ठीक है, मतलब कि एक्सट्रैक्ट कर लेना कि अब सिल्ट अंदर चली गई है, अब ऐसा नहीं कि हाँ अंदर से बाहर आएगी, सिल्ट अंदर जा चुकी है, अब उस, उसके पास बाहर आने का कोई रास्ता नहीं है, तो इसको कैसे हम हटाएँगे, ठीक है ना, ये यहाँ पे इम्पोर्टेंट है। तो इसमें क्या होता है कि सिल्ट अंदर जाके बैठ गई है, डिपॉजिट हो गई है, ठीक है, डिपोजिशन हो गया है सिल्ट का, सेडिमेंट्स, ठीक है, सेडिमेंट्स भी अंदर आके एंटर कर गए हैं, तो उनको कैसे रिमूव करेंगे। तो हम क्या करते हैं, मान लीजिए आपका ये रिवर है, ठीक है, हम्म, ये रिवर है और ये ऐसे इधर आ रही है, ठीक है, और यहाँ पे हमारा क्या लगा है, हेड रेगुलेटर लगा है, ठीक है, ओके, ये तो यहाँ पे ही लग गया, ठीक। फिर ये हमारा होता है जब पानी एंटर करता है इसमें तो ये होता है अप स्ट्रीम और ये होता है हमारा डाउन स्ट्रीम। तो हम जो सिल्ट एजेक्टर होता है उसको लगाते हैं कहाँ पर, सिल्ट इस पर डाउन स्ट्रीम पे लगाते हैं, ठीक है, कनाल के डाउन स्ट्रीम पे लगाते हैं, ओके। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो ये बोल रहा है कि silt ejectors are those silt control device which remove silt has already entered the canal from the head, मतलब कि ऑलरेडी इसमें सिल्ट एंटर कर चुका है, ठीक है, अब उसको निकालना है, तो निकालने के लिए हमको डाउन स्ट्रीम में ही इस सिस्टम को सेटअप करना पड़ेगा सिल्ट इजेक्टर को, ठीक है। मैंने आपको एक पॉइंट नहीं बता रखा था, जैसे कि यहाँ पे है कि it's control the entry of silt in the canal. इसका मतलब क्या था कि जैसे कि हमारा कोई एक स्लुइस पॉकेट है ये, ठीक है, और इसके अंदर यहाँ पे सिल्ट बैठ गया, मतलब कि सेडिमेंट बन गया, ठीक है। जब सेडिमेंट्स हमारे बैठ गया तो इसको निकालने के लिए कैसे कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, दो स्लुइस गेट्स लगा देते हैं और इसके थ्रू हमारा जो सिल्ट है वो बाहर निकल जाता है, ठीक है ना। I hope ये आपको समझ में अच्छे से आ गया होगा यहाँ का, ठीक है। और ये हमारा हो गया सिक्स सिल्ट एक्सक्लूडर, ये हो गया सिल्ट इजेक्टर, ठीक है। नेक्स्ट क्या है हमारा, canal design. Canal design again नहीं है एक्चुअली, जो अभी तक हमने मतलब चीज़ों को कवर किया या फिर जो भी डिस्कस किया वो जस्ट बेसिक्स थे, क्या टर्म्स हैं, क्या डेफिनेशंस हैं, ठीक है ना, और कनाल हेड रेगुलेटर होता क्या है, उसके फंक्शंस क्या हैं, at all things, okay. But here क्या है, यहाँ पे है चीज़ों को हम डिटेल में, मतलब हम कनाल डिज़ाइन करते क्यों हैं, ओके, अभी इसकी बात होगी, ठीक है। तो कैनाल के अब क्या हुआ हमारा कि कैनाल के अंदर हम कोशिश करते हैं कि जो रिवर है उससे जो पानी कैनाल के अंदर एंटर करता है उसमें जो कम से कम सिल्ट एंटर करे, ठीक है, या जो अंदर चली गई उसे बाहर कैसे निकालना है, तो इन सब चीज़ों के बारे में हम डिटेल से स्टडी करते हैं, ठीक है। तो इन सब के बावजूद अगर कुछ ना कुछ, ये तो हमने दोनों को कंट्रोल कर लिया ना, अगर अंदर चली गई है तब पर भी या फिर अंदर एंटर कर रही है तब पर भी हम सिल्ट एक्सक्लूडर और इजेक्टर से उसको कंट्रोल कर लिए। अगर इसके बावजूद भी हमारा सिल्ट एंटर कर रहा है तो हम उसको कैसे हैंडल करेंगे, ठीक है ना। तो ये कह रहा है इन सब के बावजूद अगर कुछ ना कुछ सिल्ट और सेडिमेंट्स अंदर एंटर कर ही जाते हैं तो <clears throat> इसमें दो फेनोमेना होते हैं हमारा, एक होता है हमारा स्काउरिंग का, एक होता है हमारा सिल्टिंग का, ठीक है। स्काउरिंग, दूसरा क्या है, सिल्टिंग, ठीक है। जब हमारा जो नहर है अंदर पानी चल रहा होता है तो वह बहता हुआ उसकी कुछ वेलोसिटी, जो बहता है पानी उसको कुछ ना कुछ वेलोसिटी होगी ही ना, तो जो वेलोसिटी है हमारी, ठीक है, वो अपने साथ चैनल की सरफेस को भी इरोज करेगा, ठीक है, तो इरोजन होगा, ठीक है। तो जो ये हमारे लिए एक क्या होता है, एक नेगेटिव पॉइंट होता है, ठीक है, एक नेगेटिव फैक्टर होता है, ठीक है, कि ये हमारे लिए बेनिफिशियल नहीं है, ठीक है। इसको इसको हम क्या बोल देते हैं, इसको बोलते हैं स्काउरिंग। इसका मतलब होता है इरोजन, जो मटेरियल्स हैं क्रॉस सेक्शन के, ठीक है, जैसे मान लीजिए हमारा क्रॉस सेक्शन है, इसके जो भी मटेरियल्स हैं इसको ये इरोड कर देता है अगर हाई वेलोसिटी है तो, ओके। फिर नेक्स्ट क्या है हमारा सिल्टिंग। अगर अब हम सिल्टिंग के बारे में बात करते हैं तो जो हमारा क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो अवेलेबल होता है, ठीक है। तो वाटर के फ्लो के लिए क्या होता है, यहाँ पर जो सिल्ट है वो डिपॉजिट्स होने लगती हैं, मीन्स कि जमा होने लगता है, ठीक है। जो सिल्ट है वो जमा हो जाएगा, सेट हो जाएगा, बैठ जाएगा, ठीक है। साथ में ही जो क्रॉस सेक्शन एरिया है उसको भी रिड्यूस कर देता है, ठीक है। तो फाइनली क्या होगा हमारा, हमारे लिए हेल्पफुल नहीं है, ठीक है ना। और जैसे कि कनाल का ओवरफ्लो हो हो सकता है हमारा, ठीक है, या कनाल टूट सकता है, कनाल की एम्बैंकमेंट्स और इसमें लीकेज के भी चांसेस बढ़ जाएँगे, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसे कारण हो जाते हैं और क्या नाम है जिसको हम कंट्रोल नहीं कर पाते, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं सिल्टिंग, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को कैसे काउंटरेक्ट करना है, ठीक है, तो कुछ लोगों ने अपनी अपनी थ्योरीज दी हैं, उसको हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इन सब बातों को अब ध्यान में रखकर कैनाल की डिज़ाइन करते हैं हम, ठीक है। तो नेक्स्ट क्या क्या टाइप्स के कैनाल्स होते हैं, ठीक है, अब हम उनकी बातें करेंगे, ठीक।